Good morning students, welcome back to online classes in MDN Public School Kalayat. कल हमने अपने लेक्चर वन पार्ट वन में lesson four class plus two को हिस्ट्री का सांस्कृतिक विकास, विचारक विश्वास व कला के बारे में डिस्कस किया था। इसमें की पॉइंट्स ऑफ द चैप्टर के कुछ पॉइंट्स पढ़े थे और ये विद्यार्थियों को रिटर्न होमवर्क भी दिया गया था। इससे पहले से विद्यार्थियों से एक निवेदन है, बेटा आप किसी भी स्ट्रीम के विद्यार्थी हो, लेकिन हम किसी भी टीचर्स की वीडियो पर कोई भी गलत कमेंट ना करें और किसी भी प्रकार की कोई हानि ना पहुंचाइए, आप लोगों के लिए ही है। अगर ऐसा करता कोई आपको भी दिखे तो आप टीचर्स की हेल्प करें, इनको बताएँ कि कोई गलत कमेंट कर रहा है। इससे क्या है, संस्था का नुकसान है, आप लोगों का नुकसान है और टीचर को भी इंसल्ट फील करनी पड़ती है। तो कोई भी विद्यार्थी ऐसा ना करे, ऑल स्टूडेंट्स से यही रिक्वेस्ट है। बेटा देखो, हम स्टार्ट करते हैं आज लेक्चर टू। कल हमने जो पढ़ा था एक बार उसको रीड कर लेते हैं। श्रमण पढ़ा था, श्रमण आपको अच्छे समझ आ गया होगा। शिक्षक विचारक जो स्थान स्थानों पर घूम घूम कर तर्क वितर्क करते हैं। कुटारगारशाला नुकीली छत की झोपड़ी थी जहाँ पर घूम कर श्रमण आकर ठहरते थे। उसके बाद सांची का स्तूप, संत चरित्र, संतों के द्वारा जो उपलब्धियां हैं उसका गुणगान, चैत्य, थेरवाद, तीर्थकर, निग्रंथ, वैष्णव, शैव, महाविनिष्क्रमण, Bodhisattva. Now discuss in part two, chapter lesson four part two में अब ध्यान से देखें। इसके अंदर आज मैंने बहुत सारी डेट्स को ढूंढ के लिखा है जो आपके लिए हेल्प रहेगी। आपको पता है कि हिस्ट्री में डेट्स की बड़ी इंपॉर्टेंस है सन की, तो आप सभी सन इस लेसन के नोट, नोट भी करें और लिख भी लें, क्यों कई बार होमवर्क देते वक्त अगर कोई सन रह भी जाए तो आप बेटा सभी राइट करें। आज हम सन पढ़ेंगे और उस सन में क्या क्या हुआ। काल रेखा है ये, प्राचीन इमारतों व मूर्तियों की खोज, प्राचीन इमारतों व मूर्तियों की खोज व संरक्षण किसका समय था? आधुनिक काल का। मैंने एक साइड हेडिंग बना दिया बेटा काल समय, और दूसरी तरफ बना दिया घटना का विवरण। अब फर्स्ट पॉइंट आता है 1796, सत्रह सौ छियानवे, सेवनटीन नाइन्टी सिक्स ईस्वी में अमरावती स्तूप के कुछ अवशेष मिले। अमरावती स्तूप के अवशेष मिले। फिर आया 1814 का समय। 1814 में इंडियन म्यूजियम कलकत्ता की स्थापना।
इंपॉर्टेंट है। 1814 में क्या हुआ बेटा? इंडियन म्यूजियम कलकत्ता की स्थापना। इसके बाद 1815 आता है, बट सिलेबस में नहीं है, टेंथ क्लास में है। 1815 में हुआ था बेटा वियना की संधि, वियना संधि। उसके बाद आती है 1818 की सांची के स्तूप की खोज। सांची के स्तूप की खोज कब हुई बेटा? 1818 ईस्वी में। स्तूप पता है एक अर्धगोलाकार में एक टीला होता है जो धरातल से पृथ्वी से बहुत ऊंचा होता है, जहां पर महात्मा बुद्ध जी बैठे होते हैं। 1834, अठारह में राम राजा द्वारा, अठारह में देखो राम राजा द्वारा रचित essays on the architecture of the Hindus का प्रकाशन। राम राजा द्वारा रचित थी ये, कौन सी थी बेटा? Essays, essays on the architecture of the Hindus का प्रकाशन। कनिंघम ने सारनाथ के स्तूप पर का सर्वेक्षण किया। 1835 में से 42 तक, ये बिल्कुल सन आपके जो सन लिखे हुए हैं बिल्कुल डेट वाइज लिखे हुए हैं जो आपके सिलेबस में है। 1835 टू 1842 जेम्स फर्गुसन ने भारत के महत्वपूर्ण प्राचीन महत्वपूर्ण प्राचीन महत्व के स्थलों का सर्वेक्षण किया। बात आई 1851 की, मद्रास में गवर्नमेंट म्यूजियम की स्थापना, ये इंपॉर्टेंट भी है। मद्रास में गवर्नमेंट म्यूजियम की स्थापना कब हुई बेटा? 1851 में। कहाँ? मद्रास में। क्वेश्चन कई बार घुमा दिया जाता है भी 1851 में गवर्नमेंट म्यूजियम की स्थापना कहाँ पर हुई? तो बेटा मद्रास में। या मद्रास में किस म्यूजियम की स्थापना हुई और कब हुई? बात करते हैं 1854 का समय आया। गंदूर के कमिश्नर थे कौन? एलियट। गंदूर के कमिश्नर थे एलियट, जैसे कि आप देख भी पा रहे हैं। एलियट ने अमरावती के स्तूप स्थल की यात्रा की। गंदूर के कमिश्नर ने, एलियट ने, कौन था? एलियट। एलियट ने अमरावती के स्तूप की स्थल यात्रा की और अलेक्जेंडर कनिंघम ने विल्सा टोप्स नामक पुस्तक लिखी। बहुत इंपॉर्टेंट है। अलेक्जेंडर की पुस्तक का नाम पूछा जाता है, कौन सा बेटा? बिल्सा टोप्स। आप देख भी रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। कनिंघम, अलेक्जेंडर कनिंघम ने बिल्सा टोप्स नामक पुस्तक लिखी। यह सांची पर सबसे प्रारंभिक रचनाओं में से एक है। अब समय आया 1876 का। एच डी बार्स्टो ने, एच डी बारस्टो ने शाहजहां बेगम की आत्मकथा, शाहजहां बेगम की आत्मकथा पता ही होगा आप लोगों को, शाहजहां बेगम की आत्मकथा ताज उल इकबाल, ताज उल इकबाल तारीख भोपाल, ताज उल इकबाल तारीख भोपाल। क्या है इसमें? जो ये आत्मकथा है उसमें सारा का सारा क्या है बेटा, भोपाल का हिस्ट्री, भोपाल के इतिहास है का अंग्रेजी में अनुवाद किया। उसने कहने का तात्पर्य क्या है कि 1876 में एच डी बरोस्टो ने शाहजहां बेगम की आत्मकथा में कौन सी है, ताजुल इकबाल में भोपाल का इतिहास का वर्णन किया, और वो भी किस भाषा में, अंग्रेजी अनुवाद में किया। अब आता है 1878 राजेंद्र लाल मित्तर द्वारा लिखित बुद्ध, राजेंद्र लाल मित्तर द्वारा लिखित बुद्ध गया, बुद्ध गया कौन सी, the heritage of Shakya Muni का प्रकाशन हुआ। क्वेश्चन ये आता है the heritage of Shakya Muni का प्रकाशन कब हुआ, 1878 में, या हेरिटेज 1878 में राजेंद्र लाल मित्र द्वारा लिखित बुद्ध गया कौन सी थी, हेरिटेज ऑफ शाक्य मुनि, और किसने लिखा था, राजेंद्र लाल मित्र ने। और 1878 में दो बातें हो रहे हैं, आप नोट भी कर लें वीडियो को देखकर। इसी में एक वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पास किया गया था बेटा, साथ में एक देसी प्रेस एक्ट भी पास किया गया था, जिसको हमने 1878 में। बात करते हैं आप 1880 की। 1880 में, 1880 में प्राचीन भवनों का संग्रह संग्रहाध्यक्ष, 1880 में देख रहे हैं प्राचीन भवनों, भवनों का संग्रहाध्यक्ष एच एच कोल को बनाया गया। क्वेश्चन आता है किसको बनाया गया, एच एच कोल को। बेटा जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, की पॉइंट्स ऑफ द चैप्टर, ये आपको लिख के बता रहे हैं। समय आता है 1888 का, ट्रेजर ट्रोव, एक है ट्रेजर ट्रोव एक्ट पास हुआ। क्यों प्लस वन क्लास से आप प्लस टू में आए हैं, बड़ा डिफिकल्ट वर्ड्स लगते हैं आप लोगों, लेकिन आप एक बार इसको रीड करेंगे घर पर तो आपको याद भी हो जाएंगे। 1888 ईस्वी में ट्रेजर ट्रोव एक्ट पास हुआ। ट्रेजर ट्रोव एक एक्ट है, वो पास किया गया, जिसके अनुसार सरकार पुरातात्विक महत्व की किसी भी चीज को अपने अधिकार में ले सकती थी। कौन सा क्वेश्चन आता है कि ऐसा कौन सा पुरातात्विक महत्व, कौन सा ऐसा महत्व है जिससे सरकार उस किसी भी चीज को अपने अधिकार में ले सकती थी। कौन सा एक्ट था बेटा, ट्रेजर ट्रोल। ट्रेजर ट्रोल कब पास किया गया? ट्रेजर ट्रोल 1888 में। 1914 ईस्वी की बात आई। 1940 में बच्चे अच्छी तरह परिचित हो गए, फर्स्ट वर्ल्ड वार चला था टू 1918 तक, लेकिन हर लेसन में, हर हिस्ट्री में, हर डेट की बड़ी इंपॉर्टेंस है।
एक एक सन में बहुत बातें हो जाती है। 1914 ईस्वी में जॉन मार्शल और अल्फ्रेड फूसे की रचना, जॉन मार्शल और अल्फ्रेड फूसे की रचना कौन सी थी? The monuments of Sanchi का प्रकाशन हुआ। कौन सी का? जॉन मार्शल अल्फ्रेड फूसे की रचना कौन सी थी बेटा? The monuments of Sanchi का प्रकाशन हुआ। अब बात आती है 1923 की। 1923 में जॉन मार्शल द्वारा तैयार कंजर्वेशन, जॉन मार्शल द्वारा तैयार कंजर्वेशन मैनुअल का प्रकाशन हुआ। 1955 में भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली की स्थापना। 1955 में भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन? जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली की स्थापना। जब समय आया 1989 का, सांची को एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया गया। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। 1989 में सांची को क्या घोषित किया गया बेटा? वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया गया। थोड़े से पॉइंट्स लगते होंगे आपको भी, आपने नहीं पढ़े होंगे, लेकिन कोई भी चीज़ कोई बच्चा पढ़ के नहीं आता, कोई टीचर भी पढ़ के, लेकिन आप पढ़ेंगे तो जब भी आप लिख भी पाओगे बेटा। आप इसको अच्छे से रीड भी करें और पढ़े भी, और इन कॉपी पर आप इन सभी जो काल का समय दिया गया है, इन डेट सेशन है, इनको आप एक्सप्लेन करके लिखें बेटा। Thank you, have a good day.